हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam academy पर। Exam Academy आप सभी के लिए भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए assistant professor से रिलेटेड जॉब रिक्रूटमेंट के ऊपर आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का प्रयास करता रहता है। तो गाइस, आज हम बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से भारत के 4 यूनिवर्सिटी से आए हुए assistant professor पर आए हुए 527 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, जहां से हम बारी बारी से देखेंगे कि यहां पर कौन कौन से पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है। तो इस इन्फॉर्मेशन को अच्छे से समझने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरीके का जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए बनाए जाते हैं वो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। तो गाइस, हमारी जो पहली यूनिवर्सिटी है जहां से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है वो है Rajiv Gandhi University of Knowledge Technology Andhra Pradesh. यहाँ पर जो टोटल पोस्ट है उसमें 230 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है, जिसमें रेगुलर पोस्ट के लिए 195 सीट रखी गई है और बैकलॉग सीट जो है वो 35 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा जा रहा है। बैकलॉग ऐसी सीटें होती हैं जो पिछले एग्ज़ामों में भरी नहीं जा सकी थी, वो इस एग्ज़ाम में उसे ऐड किया गया है। तो कुल टोटल 230 पोस्ट पर यहाँ पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी से। तो गाइस, हमारा जो अगला रिक्रूटमेंट है जहां से assistant professor के लिए एप्लीकेशन मांगा जा रहा है वो है आंध्र यूनिवर्सिटी। 298 सीटों के लिए यहां पर assistant professor के पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। ये यूनिवर्सिटी एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। यहां पर जो टोटल सीट हैं उसमें 298 सीटों पर एप्लीकेशन मांगा जा रहा है। 294 पदों पर यहाँ पर रेगुलर वैकेंसी मांगी गई है और बैकलॉग सीट जो यहाँ पर रखा गया है वो 4 सीटें यहाँ पर बैकलॉग कैटेगरी में रखा गया है। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात कर लें तो इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए 20 नवंबर 2023 का डेट यहाँ पर रखा गया है। लास्ट डेट जो सबमिशन का है वो 27 नवंबर 2023 का डेट रखा गया है। 27 नवंबर तक आप लोगों को इस फॉर्म को फिलअप करके जो फाइनल प्रिंट आउट होता है उसकी एक कॉपी सेल्फ अटेस्ट करके आप लोगों को कोरियर के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से यूनिवर्सिटी को सबमिट कर देना है। अगली जो यूनिवर्सिटी है जहां से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है वो है जवाहरलाल नेहरू टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, जो जहां से assistant professor के लिए रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। ये यूनिवर्सिटी भी आंध्र प्रदेश की ही यूनिवर्सिटी है, जहां से कुल टोटल 68 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आया हुआ है। रेगुलर पोस्ट यहाँ पर 67 है, एक पोस्ट यहाँ पर बैकलॉग कैटेगरीज में रखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए भी जो लास्ट डेट रखा गया है वो 20 नवंबर 2023 का ही डेट रखा गया है। 20 नवंबर तक आपको फॉर्म फिलअप करना है और 27 नवंबर 2023 तक आप लोगों को इसका जो हार्ड कॉपी है सेल्फ अटेस्टेड करके आपको यूनिवर्सिटी को सबमिट कर देना है स्पीड पोस्ट के माध्यम से, या फिर आप इसे कोरियर के माध्यम से इस यूनिवर्सिटी को भेज सकते हैं। हमारी जो अगली यूनिवर्सिटी है वो है आचार्य नागार्जुन यूनिवर्सिटी, जो कि गुटूर में इस्टेब्लिश्ड है। यहाँ से कुल टोटल 92 सीटों के लिए assistant professor के पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। ये यूनिवर्सिटी भी एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जहाँ से रिक्रूटमेंट आया हुआ है। कुल टोटल 91 पोस्ट हैं और सारे पोस्ट जो हैं रेगुलर पोस्ट के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन आया हुआ है। लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो 20 नवंबर यहाँ पर भी लास्ट डेट रखा गया है और 27 नवंबर तक आप लोगों को इस फॉर्म का जो हार्ड कॉपी है सेल्फ अटेस्टेड करके आप लोगों को सेंड कर देना है। तो इन चारों यूनिवर्सिटियों का जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी सेम है, जो लास्ट डेट रखा गया है इस यूनिवर्सिटी का वो भी सेम है। तो अगर आप इन चारों यूनिवर्सिटी से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो आप अलग अलग इस यूनिवर्सिटी का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन होगा इसी तरीके के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलते रहते हैं। तो अगर आप assistant professor की वैकेंसी देख रहे हैं और आप लोगों को टाइम पर इसका नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल पर भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर assistant professor से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन सबसे पहले हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.